नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। तो ये खुशखबरी क्या है मैं आपको बताने वाला हूं कि एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे दोस्तों एक नोटिस अपलोड किया गया है जो कि एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। अब वो खुशखबरी किसके लिए है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों 2018 में सीएपीएफ और दिल्ली पुलिस में एसआई और एएसआई की वैकेंसीज निकली हुई थी, जिसमें क्या हुआ था कि इनका जो मेडिकल एग्जामिनेशन था उसमें जो कैंडिडेट्स अनफिट हो गए थे उनके लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो दोस्तों उनके लिए को क्या खुशखबरी है ये मैं पूरी आपको बताने वाला हूँ, लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यह है दोस्तों नोटिस, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। ये देखिए नोटिस आपका डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद में दोस्तों हम इसको थोड़ा सा जूम करके आपको अच्छे से दिखाने वाले हैं, ठीक है। तो यह है दोस्तों आपका notice S I in Delhi police, CAPF and ASI in CISF examination 2018 RME, ठीक है। तो ये दोस्तों क्या है कि the candidates of the sub inspector in Delhi police, central armed police force and assistant sub inspector in CISF 2018 who were declared medically unfit during the detailed medical examination conducted with effect from 16 March 2020 to 21 March 2020 but could not prefer an appeal for review medical examination within the stipulated 15 days after their rejection due to the no, due to the nationwide lockdown may prefer their appeal to the following, ठीक है। तो अभी इसमें दोस्तों इन्होंने, इन्होंने बताया है कि 2018 में जो सब इंस्पेक्टर की दिल्ली पुलिस और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स यानी कि सीएपीएफ में भर्ती हुई थी और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की सीआईएसएफ में जो भर्ती हुई थी, उसका क्या था दोस्तों, डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन था। कब था ये? 16 मार्च 2020 से 21 मार्च 2020 तक इनके डीएमई थी, मतलब डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन। और उसमें क्या है, जो कैंडिडेट्स अनफिट हो गए थे वो लॉकडाउन लगने के कारण, क्योंकि आपको पता है 22 मार्च से ही यहाँ पर आपका लॉकडाउन लग गया था, ठीक है। तो 22-23 मार्च से आपका लॉकडाउन लग गया था, जिसके कारण ये रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए अपील नहीं कर पाए। तो उनके लिए दोस्तों ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आप, आप अपना जो रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए अपील करना चाहते थे जो नहीं हो पाई थी उसको आप कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके लिए एक appeal, the appeal of such candidate should be preferred within 15 days from the date of published of this notice. मतलब 28 तारीख के बाद में 15 डेज लगा लीजिए, उसके अंदर आपके लिए दोस्तों आपकी अपील करनी है, ठीक है। करनी किसको? आईजी पर्सनल एफएचक्यू बीएसएफ, ठीक है। तो IG personnel force headquarter border security force block number tenth CGU complex Lodhi road new Delhi ग्यारह ट्रिपल जीरो थ्री।
तो इस पते पर आपके लिए अपना रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए अपील करनी है, ठीक है। 28 तारीख से आप 15 दिन आगे लगा लीजिए, मतलब 13 सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यही थी दोस्तों आज की इस वीडियो में, काफ़ी अच्छी ये खबर थी, तो मैंने सोचा आपको बता दूं कि जो कैंडिडेट्स डीएमई में अनफिट पाए गए थे वो 15 डेज़ के अंदर, मतलब 13 सितंबर तक, 13 सितंबर तक आप अपने आर RME के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।